नमस्कार साथियों, आप सभी का उत्कर्ष के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। साथियों, भौतिक विज्ञान फिजिक्स और फिजिक्स का जो अध्याय जो चुंबक से संबंधित, चुंबकीय प्रभाव से जुड़ा हुआ, जो ये बताता है कि धारा और चुंबक में क्या संबंध है, तो एक ऐसा अध्याय आप मेरे साथ पढ़ने जा रहे हैं, आपकी एनसीईआरटी बुक का तेरहवां अध्याय, जिसका नाम है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव अर्थात धारा के कारण चुंबक का क्या प्रभाव देखने को मिलता है, यह वो अध्याय है। तो धारा के कारण चुंबक का प्रभाव, ये यहां पर क्या कॉन्सेप्ट है ये जरा समझने की जरूरत थी। और पिछली क्लास में आगाज कर लिया था मैंने इस अध्याय का, आपने देखा होगा ऑर्स्टेड का कथन, और याद होगा प्रत्येक विद्यार्थी को क्या कहा था ऑर्स्टेड ने। तो साथियों, ऑर्स्टेड का जो कथन था, जिस कथन पे अपन ने बात की थी, तो ऑर्स्टेड का कथन ये कहता है कि जब किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं, जब किसी चालक तार में, जब किसी चालक तार में, जब किसी चालक तार में विद्युत धारा, जब किसी चालक तार में विद्युत धारा, जब किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, जब किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, जब किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो धारा के प्रवाह से, तो धारा के प्रवाह से, तो धारा के प्रवाह से चुंबकीय क्षेत्र की उत्पत्ति होती है। धारा के प्रवाह से चुंबकीय क्षेत्र की, धारा के प्रवाह से चुंबकीय क्षेत्र की उत्पत्ति होती है। धारा के प्रवाह से चुंबकीय क्षेत्र की उत्पत्ति होती है। क्लियर हो गई बात ये। तो ऑर्स्टेड का यह कथन था कि अगर किसी तार में, सुचालक तार है जिसमें धारा प्रवाहित अगर हम करते हैं तो धारा के प्रवाह से विद्युत धारा की उत्पत्ति होती है, ये बात कही थी ऑर्स्टेड ने। तो साथियों, चुंबकीय क्षेत्र की उत्पत्ति होती है और इस पर पूरा एक एक्सपेरिमेंट भी पिछली क्लास में देखा होगा। और ऑर्स्टेड का कथन, ये इसी कथन से चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का जो मात्रक निकल कर बाहर आया वो भी निकल के आया था ऑर्स्टेड। क्या निकल कर आया? ऑर्स्टेड। अब हम बात करेंगे कि वास्तव में चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है।
किसे कहते हैं चुंबकीय क्षेत्र और चुंबकीय बल रेखाओं की क्या-क्या गुण हैं, ये हम पढ़ने वाले हैं साथियों। तो सबसे पहले चुंबकीय क्षेत्र किसे कहते हैं, हमारा सबसे पहला जो आज का जो टॉपिक रहेगा दोस्तों वो क्या रहेगा, चुंबकीय क्षेत्र किसे कहते हैं। हमारा सबसे पहला टॉपिक क्या है, चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र किसे कहते हैं, चुंबकीय क्षेत्र किसे कहते हैं, हमारा पहला टॉपिक। तो चुंबकीय क्षेत्र किसे कहेंगे, चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र, चुंबक के चारों ओर का, चुंबक के चारों ओर का, चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र, चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र, चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसके कारण, जिसके कारण संसूचन, संसूचन, संसूचन का प्रभाव, संसूचन का प्रभाव प्राप्त होता है, संसूचन का प्रभाव प्राप्त होता है, उसे, उसे चुंबकीय क्षेत्र कहा जाता है, उसे चुंबकीय क्षेत्र कहा जाता है। तो प्यारे विद्यार्थियों, चुंबकीय क्षेत्र किसे कहते हैं, क्या है चुंबकीय क्षेत्र? तो हमने बहुत ही सिंपली कहा कि चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र, चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र। आपने क्या कहा, चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र। हमने क्या कहा, चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र। जैसे मान लो एक चुंबक है, उस चुंबक के चारों ओर, उस चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां पर कोई संसूचन का प्रभाव प्राप्त कर सके। संसूचन का प्रभाव का मतलब है कि या तो वहां पर आकर्षण बल लग रहा हो और या वहां पर लग रहा हो प्रतिकर्षण बल। तो आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का अनुभव होता है, उसे कहते हैं चुंबकीय क्षेत्र। उसे क्या कहते हैं, चुंबकीय क्षेत्र। तो बहुत ही सिंपल अपन ने कहा कि चुंबकीय प्रभाव से, चुंबकीय प्रभाव से आकर्षण या प्रतिकर्षण का बल अनुभव होता है। चुंबकीय प्रभाव से, चुंबकीय प्रभाव से आकर्षण या चुंबकीय प्रभाव से आकर्षण या प्रतिकर्षण का, आकर्षण या प्रतिकर्षण का बल, बल अनुभव होता है, बल अनुभव होता है, उसे, उसे चुंबकीय क्षेत्र कहा जाता है, उसे चुंबकीय क्षेत्र कहा जाता है। तो प्यारे विद्यार्थियों, किसे कहा चुंबकीय क्षेत्र? क्या होता है चुंबकीय क्षेत्र? तो हमने बड़ा ही सिंपल ही कहा, चुंबकीय क्षेत्र मतलब चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र, चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसके कारण संसूचन का प्रभाव प्राप्त होता है, उसे कहा जाता है चुंबकीय क्षेत्र। उसे क्या कहा जाता है? चुंबकीय क्षेत्र। तो चुंबकीय क्षेत्र चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र, चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसके कारण संसूचन का प्रभाव प्राप्त होता है, उसे कहा जाता है चुंबकीय क्षेत्र। अब बात करते हैं चुंबकीय क्षेत्र की। चुंबकीय प्रभाव से आकर्षण या प्रतिकर्षण का बल अनुभव होता है। तो जब आकर्षण या प्रतिकर्षण का बल अनुभव होगा, इसका मतलब है कि चुंबक या तो किसी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करेगा या उसको प्रतिकर्षित करेगा। अब विषय आता है कि आकर्षण कब होता है, प्रतिकर्षण कब होता है, कब आकर्षण बल अधिक होता है, कब प्रतिकर्षण बल अधिक होता है, चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा क्या होती है, कैसे काम करती है, ये सारे विषय आपके मन में चल रहे होंगे। और ये है इसका डायग्राम। जैसा कि मैंने कहा कि चुंबक जो है उसके दो डाइपोल होते हैं, दो पोल्स होते हैं, एक होता है उत्तरी सिरा और एक होता है दक्षिणी सिरा। कितने पोल्स हो गए? दो, उत्तरी सिरा और दक्षिणी सिरा, एन और एस, जिस पर अपन ने बात की। अब अगर मैं बात करूं यहां पर एन और एस पे, तो साथियों एन और एस क्या होता है? तो मैं आपको बता दूं कि सपोज कीजिए कि ये हमारे पास एक छड़ चुंबक है, ये मेरे पास क्या है, एक छड़ चुंबक, नाम है इसका छड़ चुंबक, और एक सिरा मैंने यहां पर रखा एस और दूसरा सिरा मैंने यहां पर रखा है एन। तो हमने दो प्रकार के सिरे काम में ले लिए, पहला सिरा काम में लिया है एस और दूसरा सिरा मैंने काम में लिया है एन। तो एस और एन अपन ने दो सिरे काम में ले लिए, एस और एन जो है वो दो सिरे अपन ने काम में ले लिए, एक सिरा है एस और एक सिरा है एन। क्लियर हो गई बात ये? तो एस और एन दो प्रकार के सिरे हैं और अपन ने बिल्कुल सिंपल इसको हम पढ़ने वाले हैं कि एस और एन में क्या होगा कि जो ये चुंबकीय बल रेखाएं होती हैं, चुंबकीय जो बल रेखाएं होती हैं वो जाती है उत्तर से दक्षिण की ओर। चुंबकीय बल रेखाएं जो है वो जाती है उत्तर से दक्षिण की ओर। तो ये अपन ने लिखा चुंबकीय बल रेखाएं जो कि उत्तर से दक्षिण की ओर जाती है। चुंबकीय बल रेखाओं की जो दिशा है वो क्या है, उत्तर से दक्षिण की ओर, बाहर की ओर। अगर मैं बाहर की ओर बात कर रहा हूं ना, तो स्पेशली बाहर की बात कर रहे हैं अपन यहाँ पर। तो चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा बाहर की ओर तो चल रही है उत्तर से दक्षिण, बाहर की ओर चल रही है उत्तर से दक्षिण। क्लियर हो गई बात ये। अब अगर बात करें यहाँ पर बाहर की ओर, जैसा कि मैंने कहा कि ये बाहर की ओर चल रही है, कहाँ से कहाँ चल रही है? उत्तर से दक्षिण की ओर, उत्तर से दक्षिण की ओर। अपन ने लिखा उत्तर से दक्षिण की ओर। और चुंबक के अंदर जो है, चुंबक के भीतर जो है वो चलती है दक्षिण से उत्तर की ओर। चुंबक के भीतर कहाँ से कहाँ चलती है? दक्षिण से उत्तर की ओर। तो चुंबकीय बल रेखाएं, क्योंकि चुंबकीय प्रभाव हमने कहा कि चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसके कारण कोई पदार्थ, कोई वस्तु संसूचन का प्रभाव प्राप्त करती है, आकर्षण या प्रतिकर्षण का बल प्राप्त करती है। तो साथियों, आकर्षण या प्रतिकर्षण का बल कब प्राप्त होगा? कब आकर्षण या प्रतिकर्षण का बल प्राप्त होगा? तो हमने कहा कि यदि अगर हम बात करें इस डाइपोल की, इस चुंबकीय ध्रुव की, तो N से S की ओर, N से S की ओर मतलब उत्तर से दक्षिण दिशा में, उत्तर से दक्षिण दिशा में चुंबक के बाहर की ओर जो बल रेखाएं होती है वो उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर गमन करती है, और चुंबक के भीतरी भाग में, चुंबक के आंतरिक भाग में वो कैसे गमन करती है? दक्षिण से उत्तर की ओर। कहाँ गमन करती है? दक्षिण से उत्तर की ओर। बात समझ में आ गई? तो दोस्तों, हम अगला जो टॉपिक था हमारा जिसको हम पढ़ने वाले हैं वो टॉपिक है चुंबकीय बल रेखाओं का गुण। उससे पहले आपने डायग्राम को समझा कि क्या चीज है ये, कैसे रहेगा। तो आपने देखा यहाँ पर, तो सबसे पहला अपनी हेडिंग यहाँ पर क्या लगेगी, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, चुंबकीय क्षेत्र किसे कहते हैं और चुंबकीय बल रेखाओं के क्या गुण हैं। अपने आप में सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो है वो आज आप मेरे साथ करने वाले हैं, तो ज़रा ध्यान से समझना इसको कि क्या है ये पूरा कॉन्सेप्ट, क्योंकि बड़ा ही महत्वपूर्ण एक शानदार रोचक प्रश्न है ये अपने आप में। जैसा कि मैंने कहा आपको कि बड़ा ही ज़बरदस्त प्रश्न है चुंबकीय बल रेखाओं के और ये चुंबकीय बल रेखाओं के गुण। तो साथियों, चुंबकीय बल रेखाओं के गुणों पर अगर मैं बात करूं तो पहला गुण क्या होता है, फर्स्ट नंबर जिस पे अपन बात करने वाले हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। तो दोस्तों ये सबसे पहला गुण यही होता है कि चुंबकीय बल रेखाएं जो है वो एक बंद पथ पर होती है। आप देखो खुद ही यहाँ पर कि ये चुंबकीय बल रेखा यूं चल रही है, देखो आप नोट करना, ये, ये ऐसे ऐसे चल रही है, इसका मतलब है ये पूरा एक क्लोज पाथ है। कैसा पाथ है? Close the path. तो पहली लाइन यही हो गई कि चुंबकीय बल रेखाएं जो है वो एक बंद पथ पर कार्य करती है। सबसे पहला लाइन यहां पर, फर्स्ट लाइन जो निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है कि चुंबकीय बल रेखाएं जो है वह एक बंद पथ पर कार्य करती हैं। पहली बात क्लियर हो गई? बिल्कुल हो गई होगी, उम्मीद करूंगा सबको क्लियर हो गई होगी। चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबकीय बल रेखाएं बंद वक्र के रूप में होती है। चुंबकीय बल रेखाएं बंद वक्र के रूप में, चुंबकीय बल रेखाएं बंद वक्र के रूप में होती है। तो अपन ने बहुत ही सिंपली कहा कि चुंबकीय बल रेखाएं बंद वक्र के रूप में होती है। पहली बात नंबर एक, चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबकीय बल रेखाएं बंद वक्र के रूप में होती है, सबसे पहली बात। अर्थात उनका पाथ जो होता है वो बिल्कुल क्लोज पाथ होता है। चुंबकीय बल रेखाओं का पाथ बिल्कुल क्लोज्ड होता है, क्लोज्ड पाथ। तो चुंबकीय बल रेखाएं हमेशा बंद वक्र के रूप में होती है, बंद वक्र के रूप में कार्य करती है। दूसरी बात, चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के बाहर, चुंबकीय बल रेखाएं जो है साथियों, अगर मैं बात करूं चुंबकीय बल रेखाएं जो चुंबक के बाहर होती है वो उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर गमन करती है। चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के बाहर उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर कार्य करती है। दूसरी बात हमने ये देखा, चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के बाहर, चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के बाहर उत्तर दिशा से, चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के बाहर, चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के बाहर उत्तर दिशा से, उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की ओर, दक्षिण दिशा की ओर गमन करती है। तथा, तथा, तथा चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के बाहर उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की ओर गमन करती है तथा चुंबक के भीतर, तथा चुंबक के भीतर, तथा चुंबक के भीतर दक्षिण से, तथा चुंबक के भीतर दक्षिण से उत्तर दिशा की ओर गमन करती है। दक्षिण से उत्तर दिशा की ओर गमन करती है।
तो ये दूसरा गुण आपने डायग्राम से देख लिया और समझ लिया, मतलब डायग्राम से ये पता चल गया हमें कि चुंबकीय बल रेखाएं जो है वो क्लोज पाथ में होती है, बंद वक्र के रूप में होती है। चुंबकीय बल रेखाएं बंद वक्र के रूप में होती है, ये आपने देखा, बिल्कुल ठीक। चुंबकीय बल रेखाएं जो है वो कैसी होती है? बंद वक्र के रूप में, पहली बात। फिर मैंने कहा चुंबक के बाहर, चुंबक के बाहर जो होती है वो होती है उत्तर दिशा से लेकर दक्षिण दिशा की ओर होती है, तथा चुंबक के भीतर जो है वो कहां से कहां गमन करेगी? दक्षिण से उत्तर दिशा की ओर गमन करेगी। बात समझ में आ गई आपको? पक्का समझ में आ गई? दोनों बातें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए जो यहां पर लिखी गई है। तीसरी बात, अगर मैं यहां पर बात करूं थर्ड पॉइंट, बिल्कुल आसान। अगर मेरे पास कोई चुंबक है, बिल्कुल है, और एक और चुंबक है, अगर दोनों पोल एक जैसे हैं, आप दो चुंबक को पास पास लेकर आ रहे हो, दोनों चुंबक को एक दूसरे के समीप लेकर आ रहे हो, सपोज कीजिए कि यह एक छड़ चुंबक है और यह इस छड़ चुंबक का एन सिरा है और यहां पर जो है वो एस सिरा है, कोई दिक्कत नहीं। अब आप यहां पर एक और चुंबक लेकर आ रहे हो, बिल्कुल ठीक, और ये जो चुंबक छड़ चुंबक है इसका सिरा यहां पर है आपके पास में एस, कितना है एस, और यहां पर जो सिरा है वो है एन। तो आप क्या देखोगे कि ये दो असमान सिरे हैं, ये दो जो है वो असमान सिरे हैं, तो असमान सिरों के मध्य क्या होगा? आकर्षण। असमान सिरों के मध्य क्या होगा? आकर्षण। मतलब असमान सिरे, असमान ध्रुव, तो असमान ध्रुवों में क्या होगा? आकर्षण। जैसे यहां पर आप देख रहे हो एन और एस की बात कर रहा हूं, तो एन और एस दोनों असमान ध्रुव है, दोनों क्या है? असमान ध्रुव। और असमान ध्रुवों में क्या होता है? आकर्षण। क्या होता है? आकर्षण होता है। क्लियर हो गई बात ये। ठीक उसी प्रकार अगर मैं बात करूं यहां पर, हमने कहा, मैंने यहां पर लिखा एन सिरा, ठीक है, और यहां पर मैंने लिखा एस सिरा। अब यहां पर आप देख रहे हो दोनों सिरे यदि एन है, यहां पर चुंबक का एन सिरा काम में लिया और यहां पर एस सिरा लिया, तो ये यहां पर हम देखेंगे समान ध्रुव है। तो साथियों समान ध्रुवों में क्या होता है? बिल्कुल प्रतिकर्षण होगा। समान ध्रुवों में क्या होगा? प्रतिकर्षण होगा। क्लियर हो गई बात ये। समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण होगा, तो असमान ध्रुवों में आकर्षण और समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण। क्लियर हो गई बात ये। तो बिल्कुल क्लियर है तो इसको लिख देता हूं मैं, क्रिस्टल क्लियर है तो लिखना भी चाहिए इस तीसरे बिंदु को। दो, समान ध्रुवों में दो समान ध्रुवों में दो समान ध्रुवों में दो समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण, दो समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण प्रतिकर्षण व व असमान ध्रुवों में व असमान ध्रुवों में, समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण व असमान ध्रुवों में आकर्षण होता है। क्या होता है? आकर्षण। बात समझ में आ गई? कहां पर कौन सा बिंदु लिखना है? हमने कहा यदि, हमने कहा अगर दो समान ध्रुव है, जैसे N और N, S या S, तो दो समान ध्रुव जैसे N या N, S या S, उनमें तो होगा प्रतिकर्षण। क्या होगा? प्रतिकर्षण। परंतु यदि असमान ध्रुव है जैसे S और N, N और S, तो उसमें क्या होगा? आकर्षण। तो प्रतिकर्षण और आकर्षण को आपने समझने का प्रयास किया कि यदि दो समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण और असमान ध्रुवों में क्या होता है? आकर्षण। बात समझ में आ गई? दो समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण व असमान ध्रुवों में आकर्षण होता है। ये तीसरी बात देख ली अपन ने। तो तीसरी बात भी अपन ने पढ़ ली कि दो समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण व असमान ध्रुवों में आकर्षण होता है। याद हो गई आपको बात, पक्का याद हो गया। चौथी बात मैं बताना चाहूंगा प्यारे विद्यार्थियों, जरा ध्यान दीजिएगा यहां पर कि ये जो चुंबकीय बल रेखाएं होती हैं, चुंबक से निकलने वाली चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबक से निर्गत, चुंबक से निर्गत चुंबकीय बल रेखाएं, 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 चुंबक से निर्गत चुंबकीय बल रेखाएं। मैं बात कर रहा हूं चुंबकीय बल रेखाओं की। तो चुंबक से निकलने वाले चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती, एक दूसरे को, एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती, एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती। यदि यदि ऐसा संभव होता है, यदि ऐसा संभव होता है, यदि ऐसा संभव होता है तो वह, यदि ऐसा संभव होता है तो वह उसकी दिशाएं होगी, वह दिशाएं होगी, चुंबकीय बल रेखाएं नहीं होगी, वह चुंबकीय बल रेखाएं नहीं होगी, वह दिशाओं का बोध करवाएगी। हमने कहा चुंबक से निर्गत, चुंबक से निर्गत चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबक से निर्गत चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबक से निर्गत चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती, चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती। यदि ऐसा संभव होता है, यदि ऐसा संभव होता है तो इसका मतलब है कि वह उसकी दिशाओं का बोध करवाएगी। किसका बोध करवाएगी? दिशाओं का। बात समझ में आ गई? वह उसकी दिशाओं का बोध करवाएगी। तो आपने कहा दो समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण व असमान ध्रुवों में आकर्षण, एक बात पड़ी। फिर आपने कहा कि चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेगी, एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करेगी। अगर वो प्रतिच्छेद करती है तो वो चुंबकीय बल रेखाएं नहीं है, वो क्या है? वो दिशाओं का बोध करवा रही है, दिशा का ज्ञान करवाती है, पर आप उसको चुंबकीय बल रेखाएं नहीं मान सकते। बात समझ में आ गई ना आप सभी को? बिल्कुल क्लियर है यहां पर। चलिए दोस्तों आगे बढ़ता हूं मैं और यहां पर चुंबकीय बल रेखाओं के गुणों पर बात करता हूं। चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबकीय बल रेखाएं जितनी चुंबक के निकट होगी, चुंबकीय बल रेखाएं जितनी चुंबक के निकट होगी, आकर्षण बल उतना ही अधिक होगा। बात समझ में आ गई? चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के जितनी पास है, चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के जितनी पास है, बिल्कुल पास पास है, समझ लेना आकर्षण बल उतना ही अधिक होगा। तो आपने यहां पर देखा, क्या देखा कि चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के, चुंबक के निकट होती है, निकट होती है तो आकर्षण बल, आकर्षण बल प्रबल होगा या अधिक होगा। हमने कहा चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के निकट होती है। क्या कहा मैंने? चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के जितनी निकट होती है आकर्षण बल उतना ही क्या होता है? प्रबल होता है। मैं बात करूंगा यहां पर चुंबकीय बल रेखाओं का मात्रक। इनका मात्रक होता है टेस्ला। क्या होता है? टेस्ला। और टेस्ला को टी से लिखा जाएगा, टेस्ला, और इसको लिखा जाता है टी से। और ये जो टेस्ला मात्रक है ये एम के एस पद्धति में है। टेस्ला जो है वो किस पद्धति में है? एम के एस पद्धति में। सी जी एस पद्धति में इसका मात्रक होता है गाउस। क्या होता है? गाउस। तो टेस्ला यहां पर इसका मात्रक होगा चुंबकीय बल रेखाओं का। यह एक सदिश राशि है, मैं आपको जानकारी दे दूं, यह एक सदिश राशि है, यह एक सदिश राशि है। और क्यों कहा इसको कि यह एक सदिश राशि है? दिशा एवं परिमाण दोनों का बोध होता है। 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 बात समझ में आ गई? दिशा एवं परिमाण दोनों का बोध होता है, इसीलिए तो इसको सदिश राशि कहा। इसको बी से व्यक्त करते हैं। किसको व्यक्त करते हैं? बी से। इसको बी से, चुंबकीय जो बल रेखाएं होती है उसको बी से प्रदर्शित किया जाता है, बी से, बी से या एम से, बी या एम से भी प्रदर्शित करते हैं, एम से प्रदर्शित करते हैं।
तो साथियों, आपने यहाँ पर पढ़ा चुंबकीय बल रेखाओं के गुण और सारे गुण पढ़े, क्या-क्या पढ़े हैं जरा उस पर फिर से प्रकाश डालना चाहूंगा। हमने पिछली क्लास में पढ़ा था ओर्स्टेड का कथन। जब किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित की तो धारा के प्रवाह से चुंबकीय क्षेत्र की उत्पत्ति हुई। किसकी उत्पत्ति हुई? चुंबकीय क्षेत्र की। फिर आपने पढ़ा कि चुंबकीय क्षेत्र किसे कहा। हमने कहा कि चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसके कारण संसूचन का प्रभाव प्राप्त होता है उसे कहा जाता है चुंबकीय क्षेत्र। मतलब चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसके कारण संसूचन का प्रभाव प्राप्त होता है उसे क्या कहा जाता है? चुंबकीय क्षेत्र। चुंबकीय प्रभाव से आकर्षण या प्रतिकर्षण का बल अनुभव होता है। चुंबकीय प्रभाव से आकर्षण या प्रतिकर्षण का क्या अनुभव होता है? बल। और इसीलिए इसको कहा जाता है चुंबकीय क्षेत्र। इसीलिए इसको क्या कहा जाएगा? चुंबकीय क्षेत्र। अब बात करते हैं चुंबकीय बल रेखाओं का आकार कैसा होता है। तो हमने कहा ये इसके सिरे हैं एन और एस। तो चुंबकीय बल रेखाएं बाहर तो जा रही है उत्तर से दक्षिण और अंदर जा रही है दक्षिण से उत्तर। ये एक दूसरे को प्रतिच्छेद भी नहीं करती, एक दूसरे को काटती भी नहीं है, तो बिल्कुल नहीं काटती है। इसका मतलब क्या हो गया कि हमने यहाँ पर चुंबकीय बल रेखाओं की चुंबक की बात कर ली। अब जैसे मान लो ये चुंबक है और यहाँ पर अपन ने लिखा एन। अब यहाँ से ये जो चुंबक के चारों ओर का जो क्षेत्र आप देख रहे हो, ये जो चुंबक के चारों ओर का क्या देख रहे हो क्षेत्र, तो यही जो क्षेत्र है चुंबक के चारों ओर का जो क्षेत्र उसे कहा जाएगा चुंबकीय क्षेत्र। चुंबक के चारों ओर का क्षेत्र ही क्या कहलाया जाएगा? चुंबकीय क्षेत्र। क्लियर हो गई बात ये? तो ये चीज बहुत इजीली, बहुत स्मूथली आपने समझ ली कि क्या होता है। और अब एक एक बिंदु पर मैं फिर से बात करता हूं, चुंबकीय बल रेखाओं के क्या-क्या गुण हैं। चुंबकीय बल रेखाएं बंद वक्र के रूप में होती है, क्लोज पाथ होता है। कैसा पाथ होता है? क्लोज्ड पाथ होता है, पहली बात। दूसरी बात, चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के बाहर तो जाएगी उत्तर से दक्षिण और अंदर जाएगी दक्षिण से उत्तर। बाहर दक्ष-, उत्तर से दक्षिण और अंदर दक्षिण से उत्तर की ओर गमन करती है। तो हमने कहा दक्ष-, यहां पर जो है दक्षिण से उत्तर दिशा की ओर गमन करती है, उसमें कोई दोहराई नहीं। आगे बढ़े, हमने कहा अगर एक समान ध्रुव है, जैसे कि मान लो इधर एन है और इधर भी एन है, या एस एस है, एन एन या एस एस, इसका मतलब है एक समान ध्रुव है। और एक समान ध्रुव में क्या होता है? प्रतिकर्षण। आप यहां पर लिख सकते हो एक समान ध्रुव, तो एक समान ध्रुवों में, एक समान ध्रुवों में, एक समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण और असमान ध्रुवों में क्या होता है? आकर्षण। असमान ध्रुवों में क्या होता है? आकर्षण। तो एक समान ध्रुवों में होता है प्रतिकर्षण, असमान ध्रुवों में होता है आकर्षण।
सिंपली कहा तो समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण व असमान ध्रुवों में आकर्षण होता है। चुंबक के निर्गत चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती। चुंबक से निर्गत चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती। यदि ऐसा संभव होता है, यदि ऐसा संभव होता है तो वह उसकी किसका बोध करा रही है? दिशाओं का बोध करा रही है। वह उसकी दिशाओं का बोध करवा रही है। चलिए, तो वह उसकी दिशाओं का बोध करवाएगी, यह भी आपने पढ़ा। हमने कहा चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के निकट होती है। चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के निकट होती है। चुंबकीय बल रेखाएं कहाँ होती है? चुंबक के निकट। अर्थात जो आकर्षण बल होगा वह प्रबल होगा, अधिक होगा। आकर्षण बल प्रबल होगा, अधिक होगा। इसका मात्रक होता है टेस्ला एम के एस पद्धति में। मात्रक क्या होता है? टेस्ला। और ये टेस्ला किस पद्धति में है? एम के एस पद्धति में। किस पद्धति में है? एम के एस पद्धति में। यह एक सदिश राशि है। दिशा एवं परिमाण दोनों का बोध होता है। दिशा और परिमाण दोनों का क्या होता है? बोध होता है। इसको बी या एम से भी प्रदर्शित करते हैं। इसको अपन बी या एम से प्रदर्शित करते हैं। बिल्कुल ठीक, बी से ज्यादा प्रदर्शित करते हैं, सदिश राशि है ये बी यहां पर सही माना है। कुछ कुछ लोग एम भी लिखते हैं मैग्नेटिक फील्ड के कारण। यह एक सदिश राशि है। सदिश राशि इसीलिए कहा दिशा और परिमाण दोनों का बोध होगा। मात्रक क्या बताया मैंने आपको? मात्रक यहां पर देख रहे हैं टेस्ला एम के एस पद्धति में। चुंबकीय बल रेखा है चुंबक के ज्यादा निकट होती है तो आकर्षण बल ज्यादा होता है, और चुंबक के दायरे से बाहर होगी तो आकर्षण बल कम हो जाएगा। बिल्कुल सही देखा आपने। अब बात करता हूं मैं यहां पर अगले बिंदु पर, और मेरा अगला बिंदु कहता है कि किसी विद्युत धारावाही चालक के कारण, किसी विद्युत धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या रहेगी? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या रहेगी? तो एक बड़ा ही सिंपल सा ट्रिक है, और वो सिंपल सी ट्रिक क्या है? स्नो नियम। आप याद कर लीजिए दोस्तों, स्नो नियम, एस एन ओ डब्ल्यू और नियम। और यह नियम पढ़ने के बाद कोई दिक्कत नहीं आएगी, उसका अपोजिट हो जाएगा दूसरा। तो नियम ये कहता है कि एस का मतलब होता है साउथ। चलिए दोस्तों, एस का मतलब क्या होता है? साउथ। और इस साउथ को हिंदी में क्या कहते हैं? दक्षिण। चलिए, तो साउथ जिसको हिंदी में कहते हैं दक्षिण। एन का मतलब होता है नॉर्थ, और इस नॉर्थ को हम कहेंगे यहां पर उत्तर। चलिए उत्तर कहेंगे। आगे बढ़ते हैं। ओ का मतलब होता है ओवर, ओवर मतलब होता है ऊपर की ओर, ओवर मतलब क्या होता है? ऊपर की ओर। और डब्ल्यू जो होता है वो होता है वेस्ट, वेस्ट मतलब होता है पश्चिम। इसका मतलब यह है कि यहां पर अगर मैं बात करूं कि अगर धारा की दिशा दक्षिण से उत्तर है, अगर धारा की दिशा दक्षिण से उत्तर है और ओवर का मतलब होता है ऊपर की ओर है, तो चुंबकीय सुई की दिशा, चुंबकीय सुई जो दिक सूचक है उसकी दिशा हो जाएगी पश्चिम। क्योंकि ऑर्स्टेड ने कहा था कि जब किसी चालक तार में धारा प्रवाहित करोगे तो दिक सूचक की सुई में परिवर्तन होगा, चुंबकीय क्षेत्र की उत्पत्ति होगी। यह बात ऑर्स्टेड ने कही थी। तो यहां पर जो हम पढ़ रहे हैं वो क्या पढ़ रहे हैं, हम यहां पर यह पढ़ रहे हैं कि यदि यदि किसी चालक तार में, यदि किसी चालक तार में, किसी सुचालक में, यदि किसी चालक तार में, यदि किसी चालक तार में धारा की दिशा, धारा की दिशा, धारा की दिशा, धारा की दिशा दक्षिण से, धारा की दिशा दक्षिण से उत्तर की ओर, दक्षिण से उत्तर की ओर ऊपर की ओर प्रवाहित होती है, ऊपर की ओर प्रवाहित होती है, ऊपर की ओर प्रवाहित होती है। हमने कहा यदि किसी चालक तार में, यदि किसी चालक तार में धारा की दिशा, यदि किसी चालक तार में धारा की दिशा दक्षिण से उत्तर की ओर, यदि किसी चालक तार में धारा की दिशा दक्षिण से उत्तर की ओर, दक्षिण से उत्तर की ओर ऊपर की ओर प्रवाहित होती है, कहां प्रवाहित होती है? ऊपर की ओर, तो चालक तार के समीप, तो चालक तार के समीप, चालक तार के समीप दिक सूचक की सुई, दिक सूचक, दिक सूचक की सुई, दिक सूचक की सुई में, दिक सूचक की सुई में विक्षेप, विक्षेप पश्चिम दिशा की ओर होता है, विक्षेप पश्चिम दिशा की ओर होता है, पश्चिम दिशा की ओर होता है। यह हुआ पहला कथन। हमने कहा जब किसी चालक तार, तो देखो स्नो आपको याद हो गया होगा, स्नो नियम क्या कहता है? एस मतलब साउथ, दक्षिण, एन मतलब नॉर्थ मतलब उत्तर। तो धारा की दिशा दक्षिण से उत्तर है, ऊपर की ओर है। कहाँ है? ऊपर की ओर, बिल्कुल ठीक। तो दिक सूचक में जो सुई है उस सुई में विक्षेप आएगा। सुई में क्या आएगा? विक्षेप आएगा। और वह किस दिशा की ओर आएगा? सुई में जो विक्षेप होगा साथियों वह होगा पश्चिम दिशा की ओर। वेस्ट, डब्लू लिखा है ना, डब्लू लिखा है, एंड में क्या लिखा है? डब्लू, मतलब पश्चिम दिशा की ओर सुई में क्या होगा? विक्षेप। अब इसका उल्टा करो, क्या करो? उल्टा। उल्टा मतलब है कि अब चालक तार में जो धारा की दिशा है, वो जो धारा की दिशा है वो है उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण। उल्टा कर दिया। उल्टा करते ही क्या हुआ कि जो चुंबकीय सुई का विक्षेप है वो आ जाएगा पूर्व दिशा में। कहां आ जाएगा? पूर्व दिशा में। बात समझ में आ गई आपको? यहाँ पे डायग्राम से समझाता हूं मैं आपको, थोड़ा और ज्यादा समझाता हूं और अच्छे से समझ में आएगा। हमने कहा कि ये देखो, ये धारा प्रवाहित हो रही है, बिल्कुल हो रही है, यहां से हो रही है। ये देखो प्लस का टर्मिनल है, धारा यहां गई, ये है चालक तार। अब जब धारा यहां जा रही है, अब देखो ये है एस और ये है उत्तर मतलब एन। अब एस से कहां जा रही है? एन। एस से धारा जा रही है एन। सुई का विक्षेप किधर आया? सुई का विक्षेप किधर आया? पश्चिम। किधर आया? पश्चिम। अब देखो ये चालक तार है, तो इसका मतलब है बैटरी का मुंह बदल दो, बैटरी का मुंह बदल दो। देखो ये प्लस इधर आ गया, माइनस इधर आ गया, ये स्विच आ गया। अब देखो धारा यहां से जा रही है, ये तार है, ये तार है, ये क्या है? ये तार। अब धारा जा रही है यहां पर कहां? नीचे की ओर। नीचे मतलब क्या? उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण मतलब साउथ की ओर। ऊपर उत्तर होता है, ऊपर क्या होता है? उत्तर, नीचे होता है साउथ। तो हम ये कहेंगे कि उत्तर से धारा कहाँ जा रही है? दक्षिण, नीचे की ओर जा रही है, ठीक है। विक्षेप आएगा पूर्व दिशा में। कहाँ आ जाएगा? पूर्व दिशा में, पूर्व दिशा में। जस्ट पहले वाले का उल्टा और मेरा रिजल्ट यहां पर आ गया। तो पहले अपन ने ये पढ़ा जिसको स्नो कहा, S N O W, snow होता है बर्फ, ट्रिक से याद हो गया। और इसी का उल्टा मतलब अब एस से एन नहीं जाएगा, अब जाएगा एन से एस। तो आप यहां पर लिखोगे कि जब किसी चालक तार में, जब किसी चालक तार में दूसरा बिंदु या सेकंड पॉइंट, जब किसी चालक तार में, जब किसी चालक तार में, जब किसी चालक तार में धारा, धारा, जब किसी चालक तार में धारा उत्तर दिशा से, धारा उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की ओर दक्षिण दिशा की ओर गमन करती है, जब किसी चालक तार में धारा उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की ओर गमन करती है, चालक तार के समीप, चालक तार के समीप, चालक तार के समीप, चालक तार के समीप चुंबकीय सुई का विक्षेप विक्षेप पूर्व दिशा की ओर, पूर्व दिशा की ओर होने लगता है। तो हमने क्या कहा कि जब किसी चालक तार में, जब किसी चालक तार में, जब किसी चालक तार में, जब किसी चालक तार में धारा उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की ओर गमन करती है, उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की ओर गमन करती है, तो चालक तार के समीप चुंबकीय सुई का विक्षेप किस दिशा में हो जाता है? पूर्व दिशा की ओर होने लगता है। किस दिशा की ओर होने लगता है? पूर्व। दो बिंदु एस एन ओ डब्ल्यू मतलब दक्षिण से उत्तर, तो विक्षेप किधर होगा? पश्चिम। उत्तर से दक्षिण विक्षेप किधर होगा? पूर्व। अब दोनों याद कर लिया तो कंफ्यूज हो जाओगे कि चुंबकीय सुई का विक्षेप किधर होता है। समझ में आ गई बात आप सभी को? उम्मीद करूंगा बड़े ही अच्छे से समझ में आया होगा। जिसको नहीं आया वो दोबारा देखें, लिखें, समझें, याद करें। भौतिक विज्ञान का बड़ा ही इंटरेस्टिंग अध्याय, शानदार अध्याय, चुंबक से बिलोंग करता हुआ एक एक बिंदु लिखा जा रहा है मेरे द्वारा, हर एक बिंदु को एक्सप्लेन किया जा रहा है। बस पढ़ने की जरूरत है आपको, अच्छे से पढ़िए, मन लगाकर पढ़िए, हर बिंदु को नोट करिए शानदार तरीके से, एकदम जो क्लास के दौरान क्या-क्या बातें बताई जाती है वो सब कुछ बिंदु आपको बताते हुए फिर आगे बढ़ रहा हूं। ठीक है दोस्तों, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज विदा लूंगा। फिर मिलेंगे आपसे अगली क्लास में, फिर बातचीत करेंगे इसी विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।